राधे, कैसे हैं आप लोग? सर्दियाँ आ गई हैं तो अब सूप तो बनता ही है। तो आज हम बनाएँगे दो प्रकार के सूप, एक हॉट एंड सोर सूप और एक मिक्स वेज सूप। तो चलिए पहले हम हॉट एंड सोर सूप बनाते हैं। उसके लिए हमें चाहिए कैबेज, कैरेट, स्प्रिंग अनियंस और beans, bell pepper red, yellow bell pepper, corns और स्वीट कॉर्न्स और जिंजर गार्लिक पेस्ट और थोड़ी सी हरी मिर्च और सबसे मेन बटर। तो चलिए बनाते हैं कैसे बनता है। इसके लिए हम पैन में सबसे पहले बटर डाल लेंगे। बटर को अच्छे से मेल्ट होने के बाद हम इसमें अदरक और लहसुन जो हमने कूटा हुआ है उसको डाल के थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे, क्योंकि हॉट एंड सोर सूप थोड़ा सा स्पाइसी होता है इसके लिए। फिर हमने जो स्प्रिंग अनियन के नीचे का प्याज होता है सिर्फ उसको कट करके डाल के हल्का सा सौटे कर लेंगे। अब हम सारी वेजीज डाल लेंगे। हमने carrot, beans, red bell pepper, yellow bell pepper, cabbage और स्वीट कॉर्न्स डाल लिया है। अब इसको अच्छे से सारी चीज़ें डाल के हम इसको सौटे कर लेंगे। एक से दो मिनट आप इसे अच्छे से भून लीजिए तो इसमें अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। ये देखिए, ये हमने सब भून लिया है और इसमें डाल दिया है स्वीट कॉर्न। अच्छे से भूनने के बाद आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंगली इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने दो ग्लास वाटर इसमें डाला था, थोड़ा सा वेजीज टाइप का बना था, बहुत टेस्टी। अब इसमें हम सबसे मेन डालेंगे दो चम्मच सोया सॉस और दो चम्मच रेड चिली सॉस। देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, बिल्कुल हॉट एंड सोर सूप की तरह बन चुका है। ये एक्चुअल में बनता ही ऐसी है। बस इसको एक उबाल आने के बाद हम इसको हल्की आंच में रख देंगे। नमक भी हम डाल चुके हैं। अब हम यहाँ बना रहे हैं कॉर्नफ्लोर की स्लरी। इसमें उबाल आ चुका है, 10 से 15 मिनट ये पक चुका है। हमने इसमें कॉर्नफ्लोर की स्लरी डाल दी है और ये देखिए बढ़िया बन चुका है। हम इसमें डाल देंगे काली मिर्च पाउडर और इसको मिला लेंगे और फिर इसको हम स्प्रिंग अनियंस पत्ते के साथ सर्व करेंगे। देखिए ये बढ़िया बन चुका है, इतना टेस्टी, इतना हेल्दी कि अब आप मार्केट से नहीं ला करके घर पे ही बनाएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया बन चुका है और सर्दियों के लिए बेस्ट है। ये सबसे बेस्ट चीज़ है। आप इसे सवेरे भी खा खा सकते हैं, शाम को भी खा सकते हैं। इसको बटर के साथ आप लेंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आप लोग भी इसको ट्राई करें और बनाएं। अब हम बनाते हैं mix veg soup. Same ingredient होते हैं, बस इसमें थोड़े इंग्रेडिएंट्स बढ़ जाते हैं, जैसे कि पीस हो गया और ब्रोकली। ये दोनों sour hot and sour soup में नहीं डलती हैं। सेम प्रोसेस है, हमने पैन में बटर डालना है और सारी वेजिटेबल्स सौटे कर लेनी है। पहले अदरक और लहसुन को हम हल्के से सौटे कर लेंगे, फिर वही स्प्रिंग अनियंस का जो अनियन होता है नीचे से, उस अनियन को डाल देंगे और सारी वेजीज डाल के हम इसको अच्छे से सौटे कर लेंगे। फिर हम इसमें वाटर डाल देंगे। इस पर मैंने तीन ग्लास वाटर डाला था। फिर नमक डालने के बाद एक उबाल के बाद हम इसको हल्की आंच में वही जब सारी सब्जियां पक जाएं उस क्वांटिटी पे पका लेंगे हल्की आंच में। अब इसमें हमने कॉर्नफ्लोर की स्लरी डाल दी है और इस बस ये रेडी हो चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा एक मिनट, दो मिनट और पका लेंगे और इसमें हम काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये बनकर रेडी हो चुका है और हम अब इसे सर्व करेंगे वही स्प्रिंग अनियंस के पत्ते और बटर के साथ। तो आप भी बनाएँ अपने घर पे और इसे ज़रूर पिएँ और मार्केट का लाना छोड़ दें। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया था। तो आप भी इसे एंजॉय करें। देखिए कितना बढ़िया बना है। राधे राधे।